हमें यहाँ पर homomorphism निकालनी है जो Z on to Z हो। इस तरह से हमें homomorphism निकालनी है। तो हम डिफाइन कर लेते हैं एक homomorphism फाई जो Z से Z पर है। तो हमें वो वाली homomorphism देखनी है जो यहाँ से यहाँ पर हो, यानी कि ऑन टू homomorphism. पहले homomorphism का क्या मीनिंग होता है इसको समझ लेते हैं। homomorphism मतलब ये डोमेन है और ये उस उसका कोडोमेन है। ये डोमेन का ग्रुप यानी कि जी समझ सकते हैं जो जेड दे रखा और ये जी जेड जी डैश समझ सकते हैं जी प्राइम, और दोनों ही आपके ग्रुप साइक्लिक हैं। यहाँ पर ये भी है क्योंकि जेड जो है आपका वन और माइनस वन से जनरेट हो जाता है। तो हमें यहाँ पर ऑन टू homomorphism निकालनी है। तो homomorphism का मीनिंग हुआ कि अगर डोमेन के जो एलिमेंट्स हैं वो किसी स्पेसिफिक रूल को फॉलो कर रहे हैं तो कोडोमेन के पॉइंट्स भी उस रूल को फॉलो करेंगे। बेसिकली जो रूल होता है वो ऑपरेशन प्रिजर्व होता है। तो यहाँ पर डोमेन में भी और कोडोमेन में भी ऑपरेशन प्रिजर्व होता है। यहाँ पर डोमेन और कोडोमेन दोनों ही वन और माइनस वन से जनरेट हो सकता है, यानी कि ये इसके जनरेटर हैं। तो यहाँ पर मैक्सिमम दो ऑन टू homomorphism एग्जिस्ट करेंगी। ऑप्शन सी आपका ट्रू होगा।